हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आज हम लोग modernhistory का सेकंड पार्ट पढ़ने पढ़ने वाले हैं। इससे हमारा इससे पहले हमारा modernhistory का पहला पार्ट आ चुका है और उसका हम लोग क्या करेंगे, आज दो मिनट में क्विक रिवीजन करने जा रहे हैं, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे कि चौदह सौ तिरपन, एक डेट हम लोग पढ़े थे चौदह सौ तिरपन। चौदह सौ तिरपन में क्या होता है, कुस्तुनतुनिया पे तुर्कों का अधिकार हो जाता है। फिर अगला डेट हम लोग पढ़े थे चौदह सौ सत्तासी ईस्वी में। चौदह सौ सत्तासी में पुर्तगाली यात्री बार्थोलोम्यू डियाज होता है, जो अफ्रीका महाद्वीप के दक्षिणी पॉइंट पे पहुंचता है, जिसे क्या कहा गया था, केप ऑफ गुड होप कहा गया था। क्या कहा गया था, केप ऑफ गुड होप। इसी को उत्तमाशा अंतरीप भी कहा जाता है। फिर अगला हम लोग डेट पढ़े थे चौदह सौ बानवे ईस्वी। इस चौदह सौ बानवे में क्या होता है, स्पेनिश यात्री कोलंबस भारत की खोज करने निकलता है, लेकिन वह भारत न पहुंच के कहाँ पहुंच जा, जाता है, अमेरिका पहुंच जाता है। और इस प्रकार किसकी खोज हो जाती है, अमेरिका की। हालांकि अमेरिका की खोज नहीं होती है, जल मार्ग का खोज किया जाता है। कब, चौदह सौ बानवे ईस्वी में। किसके द्वारा, कोलंबस के द्वारा। फिर हम लोग अगला डेट पढ़ेंगे चौदह सौ अंठानवे ईस्वी। इसमें क्या होता है, पुर्तगाली यात्री जिसका नाम होता है वास्को डी गामा, ये पुर्तगाल से कब चलता है, चौदह सौ सत्तानवे ईस्वी में चलता है और भारत कब पहुंचता है, सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे। और कहाँ पहुंचता है, भारत के, भारत में केरल के मालाबार तट पे पहुंचता है। और बंदरगाह का नाम क्या है, कालीकट बंदरगाह, जहाँ पे केरल के एक स्थानीय शासक जिनका उपाधि जमोरिन होता है, और वो क्या करते हैं, वास्को डी गामा की स्वागत करते हैं। और स्वागत के बाद से क्या किया जाता है, वास्को डी गामा के जहाज़ को मसालों से भर दिया जाता है। और फिर जब वास्को डी गामा उन मसालों को लेकर के पुर्तगाल जाता है तो उसको उस मसालों पे साठ गुना ज़्यादा फ़ायदा होता है। कितना, साठ गुना ज़्यादा फ़ायदा होता है। इसके बाद हम लोग पढ़े थे कि वास्को डी गामा चौदह सौ अंठानवे के बाद से पंद्रह सौ दो ईस्वी में दोबारा भारत आता है। इसी क्रम में फिर से पंद्रह सौ चौबीस में तीसरी बार भारत आता है और पंद्रह सौ चौबीस में ही क्या होता है, वास्को डी गामा की मृत्यु हो जाती है। इस प्रकार हम लोग देखे थे कि वास्को डी गामा कुल मिलाकर भारत में तीन बार आया था। कब, चौदह सौ अंठानवे, पंद्रह सौ दो और थर्ड टाइम पंद्रह सौ चौबीस ईस्वी में। ये सारी चीज़ें हम लोग पहले पार्ट में पढ़ चुके थे। हालांकि आज दूसरा पार्ट हम लोग पढ़ने वाले हैं, लेकिन इससे पहले क्या किए हम लोग, दो मिनट का क्विक रिवीजन किए हैं, ठीक है। फिर हम लोग आगे कंटिन्यू करते हैं।
इसके बाद हम लोग देखते हैं कि जब वास्को डी गामा जाता है और उसको साठ गुना फ़ायदा होता है तो वहाँ के जो राजा होते हैं या फिर सरकार होते हैं, क्या करते हैं, लोगों को मोटिवेट करते हैं कि जाइए और क्या करिए, भारत से ज़्यादा से ज़्यादा व्यापार करिए। उसी क्रम में 1503 ईस्वी में पुर्तगालियों के द्वारा भारत में पहली कोठी खोली जाती है। कब? 1502 ईस्वी में। कोठी, इसको कोठी कह लीजिए या फिर कारखाना कह लीजिए या फिर इसी को फैक्ट्री भी कह सकते हैं। ठीक है, अगर कभी भी एग्जाम में आता है कि पुर्तगालियों के द्वारा भारत में पहली कोठी कब खोली गई थी, 1503 ईस्वी में पहला कारखाना 1503 ईस्वी में या पहला फैक्ट्री। यहाँ पे हम ऐसे नहीं जानेंगे कि फैक्ट्री का मतलब क्या है, वो जहाँ पे कोई किसी भी चीज़ का उत्पादन होता था, ऐसा नहीं है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि जब पुर्तगाली भारत में आए तो क्या करने लगे, यहाँ से जब व्यापार करते थे तो उसको इस कोठी में क्या करने लगे, इकट्ठा करने लगे। और जब ज़्यादा मात्रा में सामान की का व्यापार कर लेते थे फिर उसको कहाँ लेके जाते थे, अपने देश लेके जाते थे। तो बस इतना समझना है कि कोठी का मतलब क्या था, एक गोडाउन टाइप का चार दीवारी बना दिया जाता था जिसमें क्या किया रखा जाता था, सामान को रखा जाता था। ठीक है, फिर कहाँ पे ये कोठी, कोठी तो बना दिए 1503 ईस्वी में। अब ये कोठी कहाँ बनाया गया था, तो ये केरल के कोचीन में बनाया गया था। कहाँ पे? केरल के कोचीन में। तो पुर्तगालियों द्वारा भारत में खोला गया पहला कारखाना कौन सा था? कोचीन में खोला गया था। कब? 1503 ईस्वी में। फिर बात करते हैं 1505 ईस्वी में। 1503 ईस्वी में पहला कारखाना खोला गया, 1505 ईस्वी में दूसरा सेकंड कारखाना कह ले या फिर कोठी या फैक्ट्री, दोनों सेम ही है। सेकंड कारखाना खोला गया, कहाँ खोला गया? तो ये तमिलनाडु के तमिलनाडु के कुन्नूर में खोला गया था। कहाँ पे? तमिलनाडु के कुन्नूर में। तो पहला 1503 में कोठी खोला गया और दूसरा 1505 में तमिलनाडु के कुन्नूर में खोला गया था। इसी क्रम में देखते हैं कि 1505 ईस्वी में ही पुर्तगाली गवर्नर जनरल अल्फ, अल, फ्रांसिस्को डी अल्मीडा कहाँ आते हैं? भारत आते हैं। कौन आता है? पुर्तगाली गवर्नर जनरल 1505 ईस्वी में पुर्तगाली governor general Alfonso de Almeida, क्या नाम है? फ्रांसिस्को डी अल्मीडा।
क्या बन के आते हैं भारत में पहला पुर्तगाली गवर्नर जनरल कौन होता है? Francisco de Almeida। कब आते हैं? 1505 ईस्वी में आते हैं। तो ये भारत में आ गए हैं। अब इनका आने का कोई मेन पर्पज़ या फिर उद्देश्य होगा, तो पुर्तगालियों का सबसे ज़्यादा मेन उद्देश्य यही होता है कि हमें कैसे भी करके क्या करना है, समुद्र मार्ग पे नियंत्रण स्थापित करना है। उस, उसमें भी समुद्र मार्ग में भी कहाँ ज़्यादा से ज़्यादा किस पे, हिंद महासागर में, जिससे क्या हो सके भारत से व्यापार में क्या करे वो एकाधिकार ला सके या फिर भारत से व्यापार करने में मीन्स उनका बराबरी कोई ना कर पाए। तो ठीक है, तो इसी क्रम में हम देखते हैं कि अल्मीडा के द्वारा एक पॉलिसी लाई गई थी जिसका नाम है ब्लू वाटर पॉलिसी। क्या नाम है? Blue water policy. इसी को कहा जाता है शांत जल की नीति या नीले जल की नीति। क्या कहेंगे? नीले जल की नीति, नीले जल की नीति। कई बार क्वेश्चन आता है कि ब्लू वाटर पॉलिसी किसके द्वारा लाया गया था, तो पुर्तगाली governor general <clears throat> Francisco de Almeida के द्वारा लाया गया था, जिसे क्या कहा जाता है? नीले जल की नीति कहा जाता है। ठीक है, और इसके बाद से देखते हैं कि 1509 ईस्वी में सेकेंड पुर्तगाली गवर्नर जनरल जिसका नाम क्या है, पुर्तगाली गवर्नर जनरल, पुर्तगाली गवर्नर जनरल अल, अल्फांसो डी अल्बुकर्क। क्या नाम है? अल्फांसो डी अल्बुकर्क। अगर कभी भी एग्जाम में आता है कि पहला पुर्तगाली गवर्नर जनरल जो भारत में आया था उसका नाम क्या था, तो उसका नाम रहेगा फ्रांसिस्को डी अल्मीडा। अगर कभी भी एग्जाम में आता है कि भारत मतलब पहला पुर्तगाली गवर्नर जनरल जो कि वास्तविक गवर्नर जनरल था, ऐसे अगर क्वेश्चन आता है तो क्या आंसर होगा? अल्बुकर्क होगा। क्यों होगा? क्योंकि जो अल्बुकर्क था, जहाँ पे अल्मीडा क्या करता है, भारत में वो जल पे नियंत्रण स्थापित करने की कोशिश करता है, वहीं अल्बुकर्क क्या करता है, भारत में साम्राज्यवादी नीति का मतलब साम्राज्यवादी नीति का विस्तार करता है और भारत के भूभाग को जीतने की, जीतने का प्रयास करता है। ठीक है, तो इसी क्रम में 1510 ईस्वी में पुर्तगाली गवर्नर जनरल जिसका नाम है अल्बुकर्क, जिसे क्या कहा गया था? वास्तविक संस्थापक। क्या था ये? वास्तविक संस्थापक। पहला गवर्नर जनरल की बात आएगा तो हम लोग याद रखेंगे फ्रांसिस्को डी अल्मीडा रहेगा, और वास्तविक संस्थापक की बात करेंगे तो अल्बुकर्क रहेगा। तो अल्बुकर्क क्या करता है, 1510 ईस्वी में बीजापुर के शासक जिनका नाम है यूसुफ आदिल शाह। क्या नाम है? यूसुफ आदिल शाह।
यूसुफ आदिल शाह के साथ लड़ाई करता है और गोवा को अपने कब्जे में कर लेता है। ये पहला ऐसा मौका था जिसमें क्या किया गया है, पुर्तगालियों के द्वारा भारत के किसी भूभाग पे अधिकार किया गया है। कब? 1510 ईस्वी में। किससे? तो बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह से। क्या किया गया है, गोवा को पुर्तगालियों द्वारा अपने कब्जे में ले लिया गया है। ठीक है, इसके बाद से हम देखते हैं कि पुर्तगालियों के द्वारा 1511 ईस्वी में मलाया द्वीप पे इस पे मलाया द्वीप पे स्थित मलक्का जल संधि पे अधिकार कर लिया जाता है। किस पे? मलक्का जल संधि पे अधिकार। मलक्का जल संधि जिससे क्या होता है, मैक्सिमम व्यापार की बात कर लेंगे तो इसी मलक्का जल संधि के द्वारा ही किया जाता है। फिर हम देखते हैं कि 1511 ईस्वी में पुर्तगालियों के 1515 ईस्वी में पुर्तगालियों के द्वारा हारमुज जल संधि पे अधिकार कर लिया जाता है। किस पे? हारमुज जल संधि पे। ये हारमुज जल संधि क्या है? ये फारस की खाड़ी को ओमा फारस की खाड़ी को ओमान की खाड़ी से जोड़ता है। अगर हम बात करें कि अरब देशों से व्यापार करना है तो हमें किस किससे होके जाना पड़ेगा? हारमुज जल संधि के द्वारा होकर के जाना पड़ेगा। ठीक है, तो इतना हो गया। तो फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। अभी तक हम देखें कि 1509 ईस्वी में अल्बुकर्क आता है, जो कैस क्या होता है, वास्तविक पुर्तगाली गवर्नर हो, जनरल होता है या संस्थापक होता है। उसके द्वारा क्या किया गया है, गोवा पे अधिकार कर लिया गया है। और इस गोवा को अपनी राजधानी कौन बनाता है, नीनो डी कुन्हा। पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में अगले गवर्नर जनरल बन के आते हैं जिनका नाम है नीनो डी कुन्हा। क्या नाम है? नीनो डी कुन्हा। पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में Nino da Cunha governor general बन के आते हैं और 1530 ईस्वी में अपनी राजधानी गोवा को बना लेते हैं। ठीक है, गोवा को अपनी राजधानी बनाते हैं। ठीक है, हमेशा याद रखेंगे कि अल्बुकर्क के द्वारा क्या किया गया है, गोवा को जीता गया है, लेकिन गोवा को राजधानी किसने बनाया था, नीनो डी कुन्हा ने बनाया था। ठीक, उसके बाद अगला बात क्या हुआ था, अगले डेट की बात करेंगे तो 1535 ईस्वी में, 1535 ईस्वी में क्या होता है, पुर्तगालियों के द्वारा दीव पर अधिकार कर लिया जाता है। किस पे? दीव पर अधिकार कर लिया गया। फिर बात करेंगे पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में, तो पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी का डेट बहुत ही इम्पोर्टेंट डेट है। क्यों? क्योंकि बात किया जाए कि छप्पन ईस्वी में पुर्तगालियों के द्वारा भारत में पहली बार प्रिंटिंग प्रेस लाया गया। क्या किया गया? भारत में पहली बार प्रिंटिंग प्रेस पुर्तगालियों के द्वारा लाया गया था। भारत में पहली बार प्रिंटिंग प्रेस पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में भारत में पहली बार प्रिंटिंग प्रेस लाया गया। कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि भारत में प्रिंटिंग प्रेस लाने का श्रेय किसे जाता है, तो पुर्तगालियों को जाता है। कब? पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। <clears throat> इसके बाद हम बात करेंगे प्रिंटिंग प्रेस तो पुर्तगालियों ने लाया ही था, साथ ही साथ तंबाकू की बात कर लेंगे। तंबाकू लाए थे, काजू लाए थे, शरीफा, आलू, मक्का, मतलब ऐसे बहुत सारी चीज़ें भारत में कौन लाया था? पुर्तगालियों के द्वारा लाया गया था। ठीक है, जिसमें से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि तंबाकू भारत में किस कौन लाया था, तो पुर्तगाली लाए थे। और तंबाकू की खेती भारत में किस मुग़ल शासक के समय में हुआ था, तो जहांगीर के समय में हुआ था। ठीक है, इसके बाद हम लोग देखते हैं कि पंद्रह सौ उनसठ ईस्वी में पुर्तगालियों के द्वारा दमन पर अधिकार कर लिया जाता है। कहाँ पे? दमन पर अधिकार। इससे पहले हम लोग देखें कि पंद्रह सौ पैंतीस ईस्वी में दीव पर अधिकार कर लिया गया है और पंद्रह सौ उनसठ ईस्वी में दमन पर अधिकार कर लिया गया है। इसके बाद से एक इंपॉर्टेंट डेट डेट बन जाता है जिसका नाम है सोलह सौ इकसठ ईस्वी। सोलह सौ इकसठ ईस्वी का डेट इंपॉर्टेंट क्यों है? सोलह सौ इकसठ का डेट इंपॉर्टेंट इसलिए है कि हम लोग देख रहे हैं कि ये सोलह सौ इकसठ का टाइम पीरियड चल रहा है और इस समय भारत में और बहुत सारे यूरोपीय व्यापारी व्यापार करने के लिए आ गए हैं, जहाँ पे डच हैं, अंग्रेज़ हैं, और जिसमें बात करेंगे सबसे पावरफुल पावरफुल देश कौन उभर के आता है, ब्रिटेन आता है। तो इसमें पुर्त जो पुर्तगाली होते हैं बहुत चालाक होते हैं और क्या करते हैं, उनकी राजकुमारी होती हैं जिनका नाम होता है कैथरीन। तो पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन की शादी किससे कर देते हैं? ब्रिटिश राजकुमार चार्ल्स द्वितीय। तो सोलह सौ इकसठ ईस्वी का डेट क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि इसमें क्या किया जाता है, पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन की शादी, पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन की शादी ब्रिटिश राजकुमार चार्ल्स द्वितीय के साथ कर दी जाती है। कब? चार्ल्स सेकंड के साथ। ठीक है, बाद में ये जो चार्ल्स सेकंड होते हैं वो क्या करते हैं, उनको दहेज स्वरूप में पुर्तगालियों के द्वारा क्या दिया गया रहता है, बम्बई दिया गया रहता है। या फिर हम इसको ऐसे समझ लेते हैं कि सोलह सौ इकसठ ईस्वी में पुर्तगाली राजकुमारी जिनका नाम है कैथरीन, उनकी शादी किससे कर दी जाती है, ब्रिटिश राजकुमार चार्ल्स द्वितीय के साथ कर दी जाती है और बम्बई को दहेज स्वरूप में दहेज स्वरूप में उनको दे दिया जाता है। और बाद में चार्ल्स द्वितीय क्या करते हैं, बम्बई को ईस्ट इंडिया कंपनी को सौंप देते हैं। ठीक है, फिर एक लास्ट इंपॉर्टेंट डेट आता है जिसका नाम है उन्नीस सौ इकसठ।
19 दिसंबर 1961। ठीक है, ये हम देख रहे हैं कि डेट कैसा है, भारत इस समय आज़ाद हो चुका है और देख रहे हैं आज़ाद होने के बाद भी जो भारत का गोवा आज क्या है, राज्य है, इस गोवा पे किसका अधिकार रहता है, पुर्तगालियों का अधिकार रहता है। तो उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में क्या किया जाता है, भारत सरकार के द्वारा सैन्य कार्रवाई करके गोवा को पुर्तगालियों के अंडर से छुड़ा लिया जाता है और गोवा को भारत का केंद्र शासित प्रदेश घोषित कर दिया जाता है। ठीक है, तो 1961 किस लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस 1961 ईस्वी में भारत सरकार का नियंत्रण किस पे हो जाता है, गोवा पर हो जाता हो जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार अगर हम देखें तो भारत में आने वाले सबसे पहले यूरोपीय कौन होंगे, पुर्तगाली होंगे। कब, चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। कौन आया था, वास्को डी गामा आया था। और भारत से जाने वाले सबसे आखिरी यूरोपीय भी कौन होंगे, पुर्तगाली होंगे। आते हैं कब, चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। जाते कब हैं, उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। तो ये कई बार क्वेश्चन आता है कि भारत में आने वाले पहले यूरोपीय और भारत से जाने वाले लास्ट यूरोपीय कौन थे, तो दोनों में क्या आंसर हो जाएगा, पुर्तगाली हो जाएगा। क्या रहेगा, पुर्तगाली। ठीक है, इसके बाद से हम लोग देखेंगे कि आ, कुछ टर्म्स हैं जो ये पुर्तगाली शासकों से जुड़ा हुआ है, जो कभी-कभी एग्जाम में पूछ देता है। जैसे आता है कार्टेज पद्धति क्या है, और इसी के साथ ही साथ कभी-कभी आता है एस्तादो द इंडिया क्या है। क्या कार्टेज पद्धति क्या है और दूसरा क्या है, एस्तादो द इंडिया क्या है। तो हम लोग देखते हैं कि कार्टेज पद्धति क्या है। एग्जाम में आया हुआ भी है कि कार्टेज पद्धति क्या था। देखेंगे कार्टेज पद्धति क्या है। तो हम लोग देखे थे कि जो पुर्तगालियों के द्वारा क्या किया गया था, किया गया था जल पे नियंत्रण स्थापित करने की कोशिश की गई थी, या फिर क्या लेंगे तो समुद्र में वो लोग क्या किए थे, अपना नियंत्रण स्थापित कर लिए थे। नियंत्रण स्थापित करना इन द सेंस क्या किए थे, मीन्स अगर जल के रास्ते कोई व्यापार करने भारत में आता था तो लोग क्या करते थे, उनके जहाज़ों से कुछ टैक्स वसूलते थे और उनको ये आश्वासन देते थे कि अगर आप हमको, आप आ रहे हैं व्यापार करने, उसके एवज में कुछ टैक्स देंगे तो हम क्या करेंगे, आपके जहाज़ों की रक्षा करेंगे। वरना क्या होता था, उनके जहाज़ों को बीच समुद्र में ही लूट लिया जाता था। तो एक तरह से कार्टेज पद्धति क्या था, टैक्स, इसी को क्या कहेंगे? टैक्स या फिर कर। तो पुर्तगालियों के द्वारा जो टैक्स वसूला जाता था, मीन्स जो विदेशी या फिर दूसरे देश के लोग भारत आने की कोशिश करते थे व्यापार करने के लिए, तो उनके जहाज़ों से जो टैक्स वसूला जाता था उसी को क्या कहा जाता था? कार्टेज पद्धति कहा जाता। समझ में आ गया कार्टेज पद्धति क्या है? कर वसूलने की पद्धति ही क्या है? कार्टेज पद्धति है, जिसमें उनको यह आश्वासन दिया जाता था कि हम आपके जहाज़ की या जो व्यापार करने लोग आ रहे हैं उनकी क्या करेंगे? सुरक्षा करेंगे। फिर एक टर्म आता है जिसका नाम है इस्तादो द इंडिया. क्या नाम है? इस्तादो द इंडिया. कभी-कभी एग्जाम में भी आ जाता है कि इस्तादो द इंडिया क्या था, इस्तादो द इंडिया क्या था। तो इस्तादो द इंडिया पुर्तगालियों द्वारा समुद्र पे जो साम्राज्य स्थापित किया गया था उसी को क्या कहा जाता है? इस्तादो द इंडिया कहा जाता है। कई बार ये समझ में आ जाता है कि इस्तादो द इंडिया क्या है, एक कंपनी का नाम है, लेकिन यह कंपनी का नाम नहीं है, क्या है? समुद्र, समुद्र में पुर्तगालियों द्वारा, पुर्तगालियों द्वारा जो साम्राज्य का स्थापना किया गया था उसे ही क्या कहा जाता है? इस्तादो द इंडिया कहा जाता है। मीन समुद्र में पुर्तगालियों द्वारा स्थापित साम्राज्य को ही क्या कहा गया है? इस्तादो द इंडिया कहा गया है। इस तरह से आज हम लोग सेकेंड पार्ट पर पढ़ रहे थे और इसमें क्या हुआ, हम लोग सारे पुर्तगाली से जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट है उसको पढ़ चुके।